इस ब्लोग को जो भी पड़ेगा ये तस्वीर है आप देख रहे हैं पिधार मंत्री अपनी माता जी की अंतिम यात्रा में शामिल होते हुए कंधा देते हुए ये जो पल है ये दुखद है ये जो क्षती है ये अपूर्णी है जिसका जिक्र लगातार हम कर रहे हैं और आज सुबह साड़े तीम बजे पड़ा मंत्री रेंजर मुदी जी की मा ने अंतिम सास ली और तब ही पड़ा मंत्री ट्वीच कर लिखा था कि शांदार श्वाताबदी का इश्वर्श रनो में में विराम अभी हाल ही में ही रवेन जो थी वो सौ वर्ष की हुई थी सौ साल की में पड़ा मंत्री रेंजर मुदी जी की मा का निधन और बहुत ही भावनात्मक पल है ये और पड़ा मंत्री ने अपनी मा को श्वधाश्री अर्पित की कंधा दिया और ये उनकी माता जी की अन्य अन्य अलग-अलग जो केंद्रिये मंत्री हैं उनकी तरफ से भी शोक अंदेश आते हुए तो अपनी मा की अंतिम यात्रा में शामिल होते हुए एक आम बेटे की तरह जिस तरह से इस वक्त पर एक बेटे के कर्टव्य को निभाते हुए प्रधान मंत्री सारे कारिक्रम जो है वो रद करते हुए यहां पहुँचे और अपनी मा की इस अन्तिम यात्रा में शामिल हुए तो सौस साल के जीवन का जो अंत हुआ है ही रबेन का और साफ तोर पर अपनी माताजी के शम्शान यात्रा में कंधा देते हुए प्रधान मंत्री और जिस तरह से उन्होंने कहा कि उनका जीवन जो है प्रधान मंत्री का जो जीवन है जो देखे जो दाशनिक पाठ और जो अनुभवों से तजर्बों से सीखा जो पहली शिक्षक रही है दानमंत्री की वो उनकी माताजी रही है और अपने ब्लॉग में कई वाक्यों के जरिये चाहे हम स्वच्ता का जिक्र करें साफसफाई की बात की जाए बात की जाए करतवे प् लोक्स को मुख्यधारा में शामिल करने की तमाम जो अन्यविशिश्टाएं हैं ये उन्होंने अपनी माताजी से ग्रहन की तो प्रामंत्री की माताजी से जो उन्होंने सीखा वो उनके व्यक्तित में साफ तोर पर जहलगता है और यही हम देख रहे हैं कि आज एक आम हम सिदी तो ये लिखा था कि बहुत सौ साल का जो प्रामंत्री पड़ेगा यह तस्वीर आप देख रहे हैं पिदार मंत्री अपनी माता जी की अंतिम यात्रा में शामिल होते हुए कंधा देते हुए यह जो पल है यह दुखद है यह जो क्षटी है यह अपूर्णी है जिसका जिक्र लगातार हम कर रहे हैं और आज सुबह साड़े तीम ब का निधन और बहुत ही भावनात्मक पल है यह और पड़ा मंत्री ने अपनी मा को श्वधाज़ी अर्पित की कंधा दिया और यह उनकी माता जी की न्यूस फर्स्ट प्रतिक्षणा न्यूंदिगे